जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग sbi के बारे में बात करेंगे। आज sbi ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं और रिजल्ट बेहद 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 शानदार आए हैं। तो जो इसके शेयर होल्डर हैं उनके लिए आज जश्न का दिन हो सकता है। वैसे भी आज सरस्वती पूजा है, एंजॉय कीजिए। माना जाता है कि जब भी किसी कंपनी के या ऑर्गेनाइजेशन के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अच्छे आते हैं तो वह संकेत होता है कि कंपनी सही रास्ते पर है और ग्रो करने के लिए तैयार है। हालांकि sbi तो ऑलरेडी ग्रो कर चुकी है, लेकिन फिर भी जब इसके क्वार्टर थ्री के नंबर अच्छे आए हैं तो उम्मीद की जा सकती है कि अब इसके शेयर प्राइस में इजाफा होगा और जो इसके शेयर होल्डर हैं उनको मुनाफा होगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, sbi जो है भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी bank है। आसान भाषा में कहें तो भारत की सबसे बड़ी सरकारी bank है। अब आप कहेंगे चूंकि sbi share market में लिस्टेड है तो ये सरकारी कैसे हुई? क्योंकि इसका जो बहुत बड़ा हिस्सा है प्रमोटर्स के रूप में वो गवर्नमेंट के पास है, इसलिए sbi अब भी सरकारी है। अब देखिए इसका मार्केट कैप देखें तो मार्केट कैप है चार लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए। जी, चार लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए। चूँकि सरकारी कंपनी है तो सरकारी कंपनी का वैल्यूएशन, उसका मूल्य काफ़ी बड़ा होता है, अधिक होता है। जबकि शेयर प्राइस देखेंगे तो सिर्फ पाँच सौ उनतीस रुपये है। क्योंकि यह सरकारी कंपनी है तो सरकारी कंपनी के शेयर प्राइस ज़्यादा नहीं होते और काफ़ी धीरे धीरे बढ़ते हैं। हाई देखेंगे आप तो सिर्फ पाँच सौ छियालीस रुपये का लगाया है, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। अब बात करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग आज यानी कि पाँच फरवरी को हुआ है और इसी मीटिंग में कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं। तो अब हम लोग इसके जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं उसके ऊपर बात करते हैं। आइए देखिए दोस्तों, मैंने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं उसको दर्शाने के लिए यह चार्ट बनाया हुआ है ताकि आपको बातें और फिगर्स आसानी से समझ में आए। इस कॉलम में क्वार्टर थ्री के नंबर दर्शाए गए हैं, यह कॉलम क्वार्टर टू के नंबर को बताने के लिए बनाया गया है तथा ये वाला जो कॉलम है यह कॉलम पिछले साल के जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए थे उसको बताने के लिए बनाया गया है। सारे फिगर्स करोड़ में है, सिर्फ अर्निंग पर शेयर को छोड़कर। देखिए क्वार्टर थ्री में कंपनी का sbi का रेवेन्यू अठहत्तर हज़ार तीन सौ पैंतीस करोड़ रुपए का हुआ है, जबकि आप देखेंगे क्वार्टर टू में सिर्फ सतहत्तर हज़ार छः सौ नवासी करोड़ का हुआ था। और साल भर पहले की बात करें तो sbi का रेवेन्यू पचहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी करोड़ का हुआ था। अर्थात सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी sbi का रेवेन्यू बढ़ा है। अब अगर एक्सपेंडिचर यानी कि खर्चे की बात करें तो क्वार्टर थ्री में sbi का खर्चा उनसठ सौ उनसठ हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़ का हुआ है, जबकि क्वार्टर टू में उनसठ हज़ार छः सौ दस करोड़ का हुआ था। और अगर साल भर पहले बात करें तो अंठावन हज़ार छः सौ सैंतालीस करोड़ का हुआ था। तो हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे कंपनी के रेवेन्यू बढ़े हैं उसी उसी तरह कंपनी के खर्च sbi के खर्चे भी बढ़े हैं। तो यह अच्छी बात है कि अगर रेवेन्यू बढ़ रहा है तो कंपनी अपने कार्यों को, अपने ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाने के लिए खर्चे भी उसी अनुपात में कर रही है। दिक्कत तब होता है जब कंपनी खर्चे रेवेन्यू से अधिक करने लगती है। हालांकि यहाँ वैसा नहीं है, sbi ने खर्चे अपने रेवेन्यू से कम ही किए हैं और अपने ज़रूरत के हिसाब से ही किए हैं। अब बात करें एनपीए, एनपीए अर्थात नॉन परफॉर्मिंग एसेट, इसको आसान भाषा में समझिए कर्जा कितना है bank के ऊपर, तो ये परसेंट में लिखा हुआ है। क्वार्टर थ्री में sbi का एनपीए 4.50% का हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में 4.90% का था और साल भर पहले देखेंगे तो 4.77% का था। और हम यहाँ देख रहे हैं कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी एनपीए में गिरावट आया है, जो कि अच्छी बात है। कर्जा अगर कम हो रहा है तो ये अच्छी बात है ना। अब बात करते हैं पीएटी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है, इसलिए इसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं। तो क्वार्टर थ्री में sbi का शुद्ध मुनाफा आठ हज़ार चार सौ इकतीस करोड़ का हुआ है और क्वार्टर टू में sbi का मुनाफा सात हज़ार छः सौ छब्बीस करोड़ का हुआ था, जबकि साल भर पहले देखेंगे तो पाँच हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ का हुआ था। तो sbi का जो शुद्ध मुनाफा है वह भी हम देख रहे हैं कि सालाना सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी बढ़ा है। अगर बात करें अर्निंग पर शेयर की, अर्निंग पर शेयर को शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं और यह एक शेयर पर साल भर में कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो बात करें क्वार्टर थ्री में अगर sbi के ईपीएस की तो नौ पॉइंट चार पाँच रुपया बढ़ा है और वहीं क्वार्टर टू में ईपीएस आठ पॉइंट पाँच पाँच रुपया था, जबकि साल भर पहले देखेंगे तो पाँच पॉइंट आठ दो रुपया था। यानी कि अर्निंग पर शेयर में भी बढ़ोतरी हुई है, सालाना भी और क्वार्टरली भी। ओवरऑल बात करें तो हमने देखा कि जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं sbi ने, उसमें उसका revenue, profit, earning per share, मुनाफा हर एक चीज़ बढ़ा है सिवाय एनपीए को छोड़कर। तो ये अच्छी बात है कि एनपीए नहीं बढ़ा है, एनपीए मतलब कर्जा नहीं बढ़ा है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, जानकारी पसंद आई होगी। मन में कोई सवाल है तो पूछिए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।